namaskar doston, मेरा नाम गजेंद्र है। आज का जो video रहेगा इसके अंदर मैं आपको बताऊंगा कि सिंपल गोल गले के अंदर आप सुंदर सा डिजाइन कैसे बना सकते हैं। बहुत ही बारीकी से एक एक चीज़ को डिटेल में एक्सप्लेन करूंगा। यदि आप video पूरा देखेंगे तो आप भी सिंपल गोल गले के अंदर बहुत सुंदर सा डिजाइन बनाना सीख जाएंगे। यदि दोस्तों video आपको हमारी पसंद आती है तो आप हमारे चैनल को अभी सब्सक्राइब कर लीजिएगा, क्योंकि सिलाई से संबंधित video मैं मेरे चैनल पर डालता रहता हूं। तो दोस्तों देखें, आपको डिजाइन बनाने के लिए क्या करना है, इस तरीके से देखिए बैक और फ्रंट की कटिंग करनी है जो मैंने ऑलरेडी की हुई है। जो मैं गला बनाऊंगा इसमें गोल, वो मैं बनाऊंगा बिना बुकरम का, ठीक है। और आपको जिस कपड़े का आपको डिजाइन बनाना है वो कपड़ा लेना है। देखें मैंने इस तरीके से पट्टियाँ कट की है। जो मैंने पट्टियाँ कट की है इनकी जो चौड़ाई है देखें मैंने रखी है दो इंच, ठीक है। और मैंने कुछ ये मोती लिए हैं, क्योंकि जो बाद में मैं मोती लगाऊंगा ना डिजाइन में तो और भी ज़्यादा सुंदर लुक आने वाला है डिजाइन का। तो सबसे पहले आपको क्या करना है, इनको रखना है साइड में। उसके बाद में ये देखें, ये बैक वाले को मैं साइड में रख देता हूँ। जो फ्रंट वाला हमारा है ये वाला पीस, इसके अंदर मैं करूँगा पहले गोल गले की कटिंग। करने किस तरीके से मैं आपको ये भी बता देता हूँ, बहुत सिंपल है। ये देखें, आपको गले की जितनी भी ब्रॉडनेस बनानी है, ठीक है, उतना आपको निशान लगाना है यहाँ से। मैं गले की जो ब्रॉडनेस बनाऊंगा वो मैं बनाऊंगा छः इंच, और छः का हाफ बनेगा तीन इंच। तो आपको सिंपल ही क्या करना है, यहाँ से तीन इंच पे इस तरीके से निशान लगाना है। और जितनी भी आपको डीपनेस बनानी है उससे हाफ इंच एक्स्ट्रा लेना है। तो मैं जो गला बनाऊंगा सात इंच डीप बनाऊंगा, सात की जगह मैं रखूँगा साढ़े सात, क्योंकि हाफ इंच ऊपर से चला जाएगा जब हम इसके शोल्डर जोड़ेंगे इस तरीके से। और यहाँ से भी आपको तीन इंच लेना है, ये देखें। अब इन निशानों को इस तरीके से मिलाना है, ये देखें इस तरीके से। उसके बाद क्या करना है, यहाँ पे आपको गोल शेप बनानी है इस तरीके से। अगर आपसे एक बार में गोल शेप नहीं बन रही तो आप चार से पाँच बार प्रैक्टिस करें, इजीली बनाना सीख जाएंगे इस तरीके से। अब इसके मैं करूँगा यहाँ से कटिंग। ये देखिए गोल गले की मैंने कटिंग कर दी है इसके अंदर, बहुत सिंपल तरीके से, ठीक है। अब आपको क्या करना है, जो हमने इस तरीके से पट्टियाँ ली थी ये वाली, ये देखें इनकी जो चौड़ाई है दो इंच है, इनकी लंबाई भी आपको दो इंच रखनी है इस तरीके से। देखें ये वाली जो पट्टी है इसको मैं इस तरीके से करता हूँ, यहाँ से दो इंच पर निशान लगा देता हूँ, ये देखें। उसके बाद में क्या करना है, इसको इस तरीके से फोल्ड करना है। ये देखें आपको दो बाई दो की पट्टी लेनी है, इसको इस तरीके से करते जाएं और इसकी इस, इस तरीके से कटिंग करनी है।
ये देखें, अब जिस तरीके से मैंने ये वाली पट्टी कट की है, जो बाकी दो पट्टियाँ हैं मेरे पास में, इनको भी मैं इसी तरीके से कट कर लूँगा। तो देखिए दोस्तों, इनको इस तरीके से कट करने के बाद आपको क्या करना है, ये वाले जो पीस है हमारे पास में, एक बार इस तरीके से ऐसे फोल्ड करना है, ठीक है। उसके बाद में एक बार इस तरीके से फोल्ड करना है और यहाँ पर बिल्कुल सीधी सिलाई लगानी है। मैं एक बार आपको फिर से बता देता हूँ, इस तरीके से पकड़ा, ये दोनों कॉर्नर इस तरीके से मिलाने हैं, उसके बाद में इसको इस तरीके से करना है, ठीक है। और इस तरीके से आपको सीधी सिलाई लगानी है। ये मैं आपको मशीन पे बना के दिखाता हूँ। तो दोस्तों देखें, इस तरीके से क्या करना है, एक बार इसको ऐसे फोल्ड करना है, उसके बाद में इसको इस तरीके से फोल्ड करना है और आपको बिल्कुल सीधी सिलाई लगानी है। फिर दोबारा इस तरीके से करना है, ये देखें। तो दोस्तों देखिए, मैंने तीन इस तरीके से बना लिए हैं, ये एक, दो और तीन। जिस तरीके से मैंने तीन बनाए हैं, इसी तरीके से मैं बाकी जो कपड़ा है मेरे पास, इनमें से भी इसी तरीके से मैं इन्हें बना लूँगा। तो दोस्तों देखें, इस तरीके से पूरे कपड़े के मैंने ये बना लिए पीसेज। उसके बाद आपको क्या करना है, इनको रखना है साइड में। और ये जो हमने गले की कटिंग की थी ना, गोल गले की, ये आपको देखिए इस तरफ से रॉन्ग साइड है और इस तरफ से राइट साइड है। तो राइट साइड आपको इस तरीके से रखना है और उसके बाद में क्या करना है, एक एक उठाना है और इसके साथ में लगाते जाना है। किस तरीके से, ये देखें, इसको मैं इस तरीके से रखता हूँ और ये वाला जो मेरे पास पीस था इसको मैं यहाँ पे इस तरीके से रखूँगा, ठीक है। ये जो मैंने सिलाई लगाई थी ना, ये वाली जो सिलाई है ये इसके बिल्कुल यहाँ पे आएगी, यहाँ पे, ठीक है, जहाँ पे गले की हमने कटिंग की थी। बिल्कुल बराबर नहीं रखना इसको, हल्का सा पीछे की तरफ रखना है, यानी कि ये वाला जो रेड वाला पीस है ये इधर होगा और ब्लू वाला जो हमारा Suit है वो इस तरफ होगा, ठीक है। इस तरीके से रखना है, ठीक है। और आपको सिलाई लगानी है, ये देखिए सिर्फ आधे तक सिलाई लगानी है, यहाँ तक, ये जो सेंटर है इसकी चोंच है, यहाँ तक सिलाई लगानी है। उसके बाद में क्या करना है, दूसरा लेके आना है और उसको इसके ऊपर इस तरीके से रखना है, ठीक है। एक बार मैं फिर से बता देता हूँ, जो दूसरा वाला पीस है आपको इस तरीके से यहाँ से बराबर नहीं रखना, जो आधा आएगा ना यहाँ पे, ये देखिए जो इसका आधा सेंटर है, सेंटर है यहाँ पे, यहाँ पे आपको इस तरीके से रखना है, ये देखें, और आपको फिर सिलाई लगानी है इस तरीके से। उसके बाद में एक और उठाना है, फिर आपको इसके ऊपर चढ़ाना है, ठीक है, इस तरीके से, फिर सिलाई आपको लगानी है। फिर एक पीस उठाना है, इसके ऊपर चढ़ाना है यहाँ पर इस तरीके से, फिर आपको सिलाई लगानी है। इसी तरीके से आपको पूरे गले में लगाते जाना है। ये देखें मैं किस तरीके से लगा रहा हूँ। तो दोस्तों देखिए यहाँ से ये राउंड में है, तो आपको इस तरीके से राउंड में लगाने की आवश्यकता नहीं है। आप एक चीज़ को ध्यान रखें, जो इसका सेंटर है आपको इसके ऊपर ही दूसरा पीस रख के लगाना है, तो जो इसकी राउंड वाली शेप है ऑटोमेटिक इसके अंदर भी बन जाएगी। ये देखें इस तरीके से।
तो देखिए दोस्तों, राउंड शेप जो गला है पूरे में मैंने इस तरीके से ये पीस लगा लिए हैं। उसके बाद क्या करना है, इसको इस तरीके से उल्टा करना है, ठीक है। और जो ब्लू वाला हमारा कपड़ा था इसके बराबर बराबर इनकी कटिंग करनी है। तो दोस्तों देखिए मैंने इसके बराबर से कटिंग कर दी है, इसका लुक कुछ इस तरीके से आ गया है, ये देखें। अब आपको क्या करना है, जिस कलर का सूट है आपके पास में उसी कलर की इस तरीके से एक डेढ़ या फिर दो इंच चौड़ी पट्टी आपको कट करनी है। लेकिन जो पट्टी कट करनी है ये पट्टी उरेब होनी चाहिए इस तरीके से, ठीक है। उसके बाद आपको क्या करना है, पट्टी को इस तरीके से रखना है, ठीक है। और जो गला था ये वाला रखना है इस तरीके से, यानी कि जो पट्टी हमारी ये गले के नीचे आपको इस तरीके से रखनी है, ये देखें, ठीक है। और आपको यहाँ पर बिल्कुल सीधी सिलाई लगानी है, हाफ से भी हाफ इंच का मार्जिन रखना है यहाँ पर। जो मैंने पहले सिलाई लगाई थी ना इनके ऊपर रेड वाली, रेड कलर से लगाई थी, उसी के ऊपर आपको सिलाई लगानी है दूसरी। दोस्तों एक बात ध्यान रखना, जो पट्टी है ये आपको बिल्कुल भी नहीं खींचनी, नॉर्मली इसको लूज छोड़ना है और जो गला है इसको भी ढीला छोड़ना है, इसको भी इस तरीके से नहीं खींचना। इस तरीके से सिलाई लगाने के बाद आपको क्या करना है, जो पट्टी है वापस से बाहर की तरफ पलट जाएगी, ये देखें। इसको ऐसे फोल्ड किया एक बार और उसके बाद में एक बार इस तरीके से फोल्ड करना है और इसके साथ में आपको यहाँ पर बिल्कुल किनारे की सिलाई लगानी है। तो देखें एक बार मैं इसको ऐसे फोल्ड कर रहा हूँ, ठीक है। उसके बाद में पट्टी को इस तरीके से फोल्ड कर रहा हूँ। जो मैंने सिलाई लगाई थी ना बाद में ब्लू कलर से, उसी के ऊपर आपको इस तरीके से रखना है। यानी कि जो अब हम सिलाई लगाएंगे, ये सिलाई जो लगाएंगे इस ब्लू कलर के ऊपर लगाएंगे, यानी कि जो ब्लू कलर की मैंने सिलाई लगाई है ना इसके ऊपर लगाना है आपको, इस तरफ नहीं लगाना। यानी कि जो सिलाई हमने पहले लगाई थी वो दिखनी नहीं चाहिए, इसके नीचे इस तरीके से छुप जानी चाहिए, ये देखें इस तरीके से, ठीक है। और आपको यहाँ पर बिल्कुल किनारे की सिलाई लगानी है। तो दोस्तों देखें इस तरीके से मैंने पट्टी को भी लगा लिया है। डिजाइन ऑलमोस्ट बनकर कंप्लीट है। आप देखें कितना अच्छा लुक आ रहा है और कितना सुंदर ही डिजाइन लग रहा है। इसके बाहर देखिए कितनी फिनिशिंग है और अंदर की साइड से मैं दिखाता हूँ, ये देखिए अंदर से भी कितनी फिनिशिंग है, एक भी धागा इसके अंदर नज़र नहीं आ रहा है। अब इस डिजाइन को और ज़्यादा अच्छा लुक देने के लिए हम क्या करेंगे, जो इसके कॉर्नर्स है यहाँ पर, ये देखें यहाँ पर लगाएंगे मोती। ये मोती मैंने इस तरीके से माला से निकाल ली है। इनको लगाना बहुत सिंपल है। ये देखें मैं आपको लगा के दिखाता हूँ। इस तरीके से सुई को नीचे से डालना है, उसके बाद में एक मोती सुई के अंदर इस तरीके से डालना है, वापस से इसको ऐसे लेके जाना है। ये देखें आप देखना मोती लगाने के बाद इसका बहुत ज़्यादा सुंदर लुक आ जाएगा दोस्तों।
इस तरीके से वापस से एक बार मैंने इसके अंदर डाला सुई और ये देखें नीचे से इसको इस तरीके से पक्का कर देना है और इसको यहाँ से कट कर लेना। ये देखें तो एक मोती मैंने इसके अंदर लगा दिया। अब एक मोती और लगाता हूँ मैं इसके अंदर। अब जिस तरीके से दोस्तों मैंने दो मोती लगाए हैं, इसी तरीके से जितने भी कॉर्नर्स निकल रहे हैं सभी के अंदर मोती लगा लेने। तो मेरे को तो टाइम लग जाएगा, video लंबा हो जाएगा, तो मैं सिंपल ये मोती आपको इस तरीके से रख के दिखा देता हूँ इसके ऊपर। अरे तो रुक ही नहीं रहा, लगाने ही पड़ेंगे। तो मैं सारे मोती लगा के फिर आपको एक बार गले का फाइनल लुक दिखाता हूँ। तो दोस्तों देखिए सभी के अंदर मैंने इस तरीके से मोती लगा लिए हैं, कितना सुंदर और कितना ब्यूटीफुल ये नेक लग रहा है। तो दोस्तों ये जो मैंने नेक बनाया मात्र तीन सिलाई में बनाया है। एक मैंने सिलाई में ये अटैच किया था और एक सिलाई में मैंने पट्टी अटैच की थी और एक सिलाई मैंने इसके ऊपर लगाई है। तो दोस्तों मैं उम्मीद करता हूँ video आपको बहुत पसंद आई होगी। यदि आपको हमारी video पसंद आई है तो दोस्तों आप video को लाइक ज़रूर करें, क्योंकि आप जब लाइक करते हैं तो video के आगे लोगों के पास में जाती हैं, उससे व्यू जाते हैं और हमें बहुत अच्छा लगता है। यदि आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें, क्योंकि सिलाई से संबंधित video मैं मेरे चैनल पर डालता रहता हूँ। अब मैं मिलता हूँ आपसे नेक्स्ट video में, तब तक के लिए thank you so much.